गाइस जावा का मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया था Exercise 1 में और आप में से कई लोगों ने उसको अटेम्प्ट किया। और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि इस वीडियो को खोल के और जो कमेंट्स हैं मैं उनको सॉर्ट बाय कर देता हूँ न्यूएस्ट फर्स्ट, और इसके बाद मैं सबसे नीचे स्क्रॉल करूँगा और नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप लोगों में से जिसने सबसे पहले लिखे हुए हैं कमेंट्स मैं उनके पढ़ूंगा नीचे से, मैंने जैसे कि बोला था। तो क्वेश्चन था एक CBSE calculator बनाना था। मैं इसको पूरा स्क्रॉल कर लेता हूँ फिर वापस आता हूँ। सो गाइस यहाँ पर मैंने स्क्रॉल कर लिए हैं कमेंट्स और जो सबसे पहले लोगों ने जिसने कमेंट किए थे मैं उनको शाउट आउट दूंगा। और क्वेश्चन था write a program to calculate percentage of a given student in CBSE board exam, his marks from 5 subjects must be taken as input from the keyboard. ठीक है, तो क्या करना है कि आपको एक ऐसा प्रोग्राम लिखना था कि कीबोर्ड से आपको मार्क्स जो है वो इनपुट करने हैं और उसके बाद आपको परसेंटेज निकालनी है CBSE board exam में किसी की। और मैं एक बात और यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि किसी ने भी अगर एक ऐसी चीज़ यूज़ की है जो कि मैंने अभी तक नहीं बताई है तो आप लोगों को मैं डिस्क्वालीफाई करूँगा। ठीक है, तो यहाँ पर कोई बात नहीं, मैं इसको ऊपर स्क्रॉल करता हूँ। हाई फर्स्ट, मैं देख रहा हूँ किसी ने सॉल्यूशन पोस्ट किया हो, लेकिन तभी मैं शुरू में जिन्होंने कमेंट किया उनको शाउट आउट देना चाहता हूँ। John Cyril, Archit Jain, Om Kulkarni, John Cyril ने फिर से कमेंट कर दिया, Aryan Singh, AVS tech Indian, Dilip Samal, Riju cool, micro cinema movies, Python web hack, street hacker, John Cyril, Sachin Prajapati, go Aryan और Deepansh Chawla, को musical, code everything with Monu, comedy with Sanat. और यहाँ पर मुझे पहला वाला जो यहाँ पर सुजाता जेना ने सबसे पहले इसका आंसर दिया है, तो सुजाता जेना को एक बहुत बड़ा शाउट आउट। देखते हैं कि सुजाता जेना का कोड रन करता है या नहीं करता है। ठीक है, तो मैं सुजाता जेना का जो मेन फंक्शन है मैं उसको ही रन करना चाहूँगा। तो इनका मेन फंक्शन कहाँ पर है, तो यहाँ पर मैं इसको ज़रा कॉपी करता हूँ। ठीक है, और इसको मैं कॉपी करके पेस्ट करूँगा। और ये हमारा क्योंकि जावा का कौन सा वीडियो है ये हमारा देख लेते हैं, जावा का ये कौन सा वीडियो है, ये वीडियो है 11वां। ठीक है, तो मैं अपने इंटेलिजे में C W H underscore eleven करके एक नई, एक नई फाइल बना लेता हूँ, C W H underscore eleven underscore exercise one solution, और मैं इनका जो प्रोग्राम है उसको यहाँ पेस्ट करूँगा। ठीक है, और यहाँ पर देखो इन्होंने कमेंट भी, मैंने इनका कमेंट कॉपी कर दिया गलती से, write above below writing before writing below. I think इनका कहने का मतलब ये है कि आप Java dot util dot scanner जो है इसको ऊपर डालें और इसको मेन फंक्शन के अंदर लिखें। ठीक है भाई सुजाता, आपकी बात मानी हमने, इसको बिल्कुल सही जैसे आपने बोला था वैसे किया है। और यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है, मैं इसको सेव करता हूँ वापस से, लगता है मैंने मेन फंक्शन उड़ा दिया, सो माई बैड, ठीक है। तो मैं इसको एक काम करता हूँ, मेन फंक्शन के अंदर डालता हूँ, उड़ाया नहीं मैंने, इनफैक्ट मेन फंक्शन बनाया ही नहीं था, तो मैं यहाँ पर इसको मेन फंक्शन के अंदर डालता हूँ और यहाँ पर इस तरह से अभी सही है, ठीक है। तो अभी इनका जो ये प्रोग्राम है इसको रन करते हैं और यहाँ पर देखो एंटर टोटल मार्क्स, तो मैं सबको सौ करके देखता हूँ पहले, और ओके टोटल मार्क, ओके ठीक है, तो टोटल कितने मार्क्स हैं सब्जेक्ट में वो सौ हैं, तो एक नाइन्टी है, एक सौ है, फिर अगला नाइन्टी है, फिर अगला सौ है, फिर अगला मान लेते हैं नाइन्टी फाइव है, ठीक है। तो यहाँ पर your total percentage is equal to four seventy five percent which is wrong, ठीक है। तो ज़्यादा का रॉन्ग है ये, और क्यों रॉन्ग है इनका ये भी देख लेते हैं। फोर सेवेंटी फाइव इनका आंसर क्यों आ रहा है, ठीक है। तो कमल कुमार जेना, आपने गलती कर दी है। देखते हैं कि यहाँ पर क्या इशू आया आपके प्रोग्राम में। तो मैं आपका प्रोग्राम अगर इंस्पेक्ट करूँ तो देखो आपने क्या किया कि सबसे पहले एक float total is equal to zero बना दिया, इसको फ्लोट बना के आपने बहुत अच्छा काम किया। फिर आपने टोटल मार्क्स ले लिए, आपने S one, S two, S three, S four और एस फाइव फ्लोट ले लिया, कोई बात नहीं। फिर आपने क्या किया, टोटल में सबको जोड़ दिया। फिर तो आपने सब कुछ सही किया है। यहाँ पर मुझे गलती दिख गई क्या है, आपने टोटल मार्क्स को मल्टीप्लाई बाय फाइव भी करना चाहिए ना, क्योंकि पाँच सब्जेक्ट है हमारे पास। तो आई थिंक आप एक बार मल्टीप्लाई बाय फाइव कर दोगे इसको तो आ जाना चाहिए आंसर आपका, क्योंकि डिवाइडेड बाय पाँच सौ होगा ना, टोटल मार्क्स डिवाइडेड बाय पाँच सौ होगा ना, और वो मल्टीप्लाई होगा हंड्रेड से। तो अभी मैं देखता हूँ इसको वापस से रन करके, और अभी मैं यहाँ पर सौ डालूंगा और यहाँ पर नाइन्टी, नाइन्टी, नाइन्टी फाइव डाल दूंगा एक, फिर उसके बाद हंड्रेड, हंड्रेड डाल दूंगा और अभी बिल्कुल सही आ गया देखो आपका प्रोग्राम। तो आ, कमल कुमार जेना ने सही नहीं बनाया, तो मैं ऊपर और स्क्रॉल करूंगा। तो सुजाता जेना ने सबसे पहले देखो इन्होंने लिखा भी है इन ट्वेंटी सिक्स सेकेंड्स, इन्होंने बहुत जल्दी आंसर किया तो काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन अगला सही आंसर किसने दिया ये मैं देखना चाहता हूँ कि वो कौन बंदा है जिसने सही आंसर दिया है, ठीक है। तो सही आंसर किसने दिया है मैं बस यहाँ पर ढूंढ रहा हूँ किसी का कमेंट। ये देखो नीतीश ने दिया है लगता है, I just hope कि इनका आंसर सही होगा। और यहाँ पर मैं इसे कॉपी करके पेस्ट करूँगा यहाँ पर, और इसको ऑफिशियल आंसर भी मैं डिक्लेयर करूँगा, यानी कि जो मैं कोड दूंगा वो यही कोड मैं दे दूंगा अगर ये आंसर सही आया तो। तो इन्होंने क्या किया, सारे फिजिक्स, इंग्लिश, केमिस्ट्री, मैथ्स और कंप्यूटर को इन्होंने एक इंटीजर के तौर पे स्टोर किया है। बट आपने फ्लोट कंप्यूटर बनाया है और नेक्स्ट इंट यूज़ किया है, आप नेक्स्ट फ्लोट ही यूज़ कर लेते ना। तो मैं काम करूँगा यहाँ पर, या तो आप सारे मार्क्स को इंटीजर ले लो अगर इंटीजर में ही है सारे मार्क्स तो, क्योंकि एक स्पेसिफिक इंडिविजुअल सब्जेक्ट के मार्क्स जो होते हैं वो इंटीजर में ही दिए जाते हैं। तो आप इंट ले लो इन सबको, फिर जब इन सबको जोड़ रहे हो, जब आप इन सबको जोड़ रहे हो, ऐड कर रहे हो जब इन सबको, तो आप इसको डिवाइड जब कर रहे हो तो आप 500.0 से करो ताकि फ्लोट और फ्लोट की कैलकुले इंट और फ्लोट की कैलकुलेशन फ्लोट आ जाए, ठीक है। और उसके बाद ये करने के बाद आप उसको मल्टीप्लाई करो हंड्रेड से, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर एफ भी कर दूंगा इस तरह से, ठीक है, ताकि ये फ्लोट रहे। तो इंट और फ्लोट की जो यहाँ पर रिजल्टेंट हमारी जो वैल्यू आए वो आए फ्लोट और फिर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, फ्लोट और परसेंटेज निकल जाए। देखता हूँ कि क्या ये काम कर रहा है आपका प्रोग्राम या नहीं। तो मैं सिक्सटी दूंगा, फिर सेवेंटी दूंगा, फिर एट्टी दूंगा, फिर नाइन्टी दूंगा और फिर हंड्रेड दूंगा। तो मेरे पास आ जानी चाहिए एट्टी परसेंट और आ रही है। मैं एक काम और करता हूँ, इसको एक बार और चलाता हूँ और चला के मैं कुछ इस तरह से ट्वेंटी एट और कुछ इस तरह से मैंने नाइन हंड्रेड गलती से दे दिया, बहुत ही अटपटा सा रिजल्ट आएगा, बट ठीक है। तो ये चीज़ भी आप चेक करा सकते हो अपने प्रोग्राम में कि कोई बंदा सौ से ज़्यादा मार्क्स एंटर ना कर दे गलती से। तो ये सारे काम हो सकते हैं, बट I think ये जो सॉल्यूशन है इसका सही जवाब जो है वो दिया नीतीश ने। इनका प्रोग्राम भी काम करेगा, इन्होंने जब float is equal to next int लिया तो वो फ्लोट पे कन्वर्ट हो जाएगा। तो इनका आंसर सही है, तो इसलिए मैं इनको जो है विनर डिक्लेयर कर रहा हूँ। Nitish Bahuguna is the winner. Nitish ने यहाँ पे भी बोला है कि बट कोड कोड जो है वो वी एस कोड में लिखा हुआ है। आप वी एस कोड भी यूज़ कर सकते हो। मैंने इंटेलीजे आईडी इसलिए यूज़ करा है, मैं बताता हूँ आपको। मैं खुद V S code most of the cases में यूज़ करता हूँ। मैं अभी आप लोगों को जावा किस तरह से कंपाइल होता है बाइट कोड में और फिर जावा का इंटरप्रेटर कैसे यूज़ करते हैं, उन सब चीज़ों में मैं अभी जाना नहीं चाहता था, ठीक है। मैं चाहता था कि आप जल्दी से जल्दी स्टार्ट करें, क्योंकि जो स्टार्ट होता है ना वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब आप कोई चीज़ स्टार्ट कर देते हो ना, जैसे आपने जावा की प्लेलिस्ट स्टार्ट कर दी और जावा पढ़ना स्टार्ट कर दिया, तो शुरू के तीन चार वीडियोस आप लोगों के लिए देखना मुश्किल होंगे, लेकिन एक बार आपने तीन चार वीडियोस देख लिए, then you are invested, आपने अपना टाइम इन्वेस्ट कर दिया उस चीज़ में, तो आपका खुद मन नहीं करेगा कि यार आप छोड़ के जाओ उसको बीच से। आपको अगर नहीं यार मैं जावा लर्न कर रहा हूँ, अच्छे से लर्न करूँगा। सिमिलरली आप जब मान लो आप वर्कआउट करने के लिए जा रहे हो जिम में, शुरू के दो तीन दिन आपको स्टार्ट करना सबसे मुश्किल पड़ता है, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। उसके बाद आप तीन चार पाँच छः दिन जब जाते हो जिम में वर्कआउट करने के लिए, फिर छठा दिन आपका खुद छुट्टी करने का मन नहीं करेगा। आपको यार इतना अच्छे से चल रहा है सब कुछ, I don't want a break. आप एक ब्रेक ले सकते हो, लेकिन आप ये जो आपने स्टार्ट किया है अपनी बॉडी को अच्छी तरह से ट्रेन करना, वो आप बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते। तो इसी तरह से ये चीज़ काम करती है। शुरू करा है आपने अगर बीच में, मैं चाहता हूँ कि आपके लिए आपका जो स्टार्ट हो बहुत स्मूथ हो। मैं नहीं चाहता कि स्टार्ट में ही लोग फंस जाएं, स्टार्ट में ही लोग ये सोचेंगे यार तो बहुत मुश्किल है, इसलिए मैंने वी एस कोड यूज़ नहीं करवाया। आप कर सकते हो बिल्कुल, बट मैं बताऊंगा आगे कि किस तरह से हम लोग जो है वी एस कोड यूज़ करेंगे, जावा के केस में किस तरह से यूज़ किया जा सकता है V S code. I hope कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और इसका आंसर तो इनफैक्ट मैंने आने वाली वीडियोस में बता ही दिया, हमने ऑपरेटर्स, एसोसिएटिविटी, इन सब चीज़ों की बहुत डिटेल में बात करी। और अब आपको ये भी पता चल गया होगा कि जब दो अलग-अलग तरह के डेटा टाइप्स पे अर्थमेटिक ऑपरेशन होता है तो क्या रिजल्ट आता है।
वो चीज़ आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो गई होगी। हमने और ऑपरेटर्स की भी बात करी है, तो मुझे नीचे कमेंट करके यार आप लोग ज़रूर बताना कि ये कोर्स कैसा चल रहा है। दिल से मुझे जानने की आप लोगों से इच्छा है, आप मुझे प्लीज़ बताना कि कैसा चल रहा है कोर्स। और अगर आप इस प्लेलिस्ट को इंस्टाग्राम पे शेयर करते हो और इस पे शेयर आते हैं अच्छे, तो मैं जावा के वीडियोस फिर बहुत तेज़ी से डालूंगा। तो अगर आप चाहते हो मैं जल्दी जल्दी जावा के वीडियोस डालूँ तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके इंस्टाग्राम पे मुझे टैग करना मत भूलना, जब शेयर करोगे तो मैं उसको वापस से स्टोरी पे लगाऊंगा। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और जितने लोगों ने भी यहाँ पर सॉल्यूशन पोस्ट किया है, मैं जैसे ही टाइम मिलता है इनको देखता हूँ, सबको दिल देता हूँ। काफ़ी वैसे सबमिशंस हैं, बट मैं थोड़ा टाइम निकालूंगा और आप लोग को दिल मिलने शुरू हो जाएंगे। तो जितने लोगों ने भी सबसे पहले कमेंट किया है नीचे से, मैं नीचे से दिल डालना शुरू करूँगा। सो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.